नमस्कात दोस्तों स्वागत है आपका आपकी अबरे चैनल में बात करेंगे विश्चिक राशी के लव राशी फलकी और माफिय आपसे चाहूँगा कि कुछ दिनों से आपको वीडियो जानते ही हैं आपका ये दोस्त बहुत जल्दी विवा के मंदर में बंद जाएगा इस जैसे अपने घर पर इवार के जो फंक्शन्स होते हैं उसमें मैं थोड़ा सा बीजी चल रहा था अपनी कुछ पिक्स भी मैंने शेयर की थी कम्यूनिटी में आप उनने जाकर देख सकते हैं बात करेंगे विश्चिक राशी के प्यार भरे राशी फलकी यानिकी लव रिले जाएंगे और पांच नमबर को वापत धनू राशी में बोचर करेंगे दस अपरेल को वकरी होंगे और ग्यार अगर्स को मारगी होंगे वहीं शेनी 30 अपरेल को वकरी होकर 18 सितंबर को मारगी आपके हो जाएंगे तो यह हुआ दिक रहों की इस्तिथी देख लेते हैं तो यह जो साल है वो लव रिलेशन्शिप के लिए बहुत अच्छा मैं कहूंगा रहने वाला है अगर आप एक रिलेशन्शिप में हैं तो आपके जो रिष्टे हैं वो बहुत अच्छे होते हुए यहां दिखाई देंगे हलाकि मैं बहुत समाने अधार पर बता रहा लव रिलेशन्शिप की जो रिपोर्ट है वो आप मुझसे करवा सकते हैं नमबर जो आपके स्क्रीन पर चल रहा है आप उसमें मुझसे बात भी कर सकते हैं आपकी जो इस सामें जो बॉन्डिंग रहेगी पूरे साल में वो बहुत अच्छी यहां पर रहेगी और अगर आ आप अपनी दिल की बात को काफी अच्छे से रख़ पाएंगे तो उनों के बीच तान मेल तो बहुत ही जबरदस्त इस साल होगा साथ इसाथ जो लांग ड्राइब पर जाने की बात होती है सुहाने सफर पर जाने की बात होती है वो बहुत अच्छी यहां पर आपकी तो फरवरी के बीच में काफी अच्छे गिफ्ट के आदान पितान होंगे वहीं अपरेल और मई आपके लिए बहुत अच्छा होता हुआ दिखाई देगा लेकिन फरवरी में और जनवरी में थोड़ा सा ध्यान रखें किसी थर्ड परसन की कोशिश कर सकता है कोई आपके बी परसन की तरह से जगा ना दें तो बहतर आपके लिए रहेगा थोड़ी मुद्ध बहस इन दिनों में हो सकती है लेकिन अगर दो महीनों को मैं निकाल दू तो भागी तस महीने आपके लिए हैं वह बहुत ही शांदार आपके लिए रहने वाले हैं और अगर आप प्रेम भी दिवा में हैं या भी आपकी नहीने रिलेशन्शिप शुड़ू हुई है तो मैं कहूंगा कि स्वड़ सा समय दें समय देखकर चीजों को आगे बढ़ाएं और कोशिश ही करें कि किसी चीज़ की माइनूट चीजों को तूल जादा ना दें साल बहुत बहतर है आपके दिखाई मुझे नहीं देती अगर किसर का दिलक कर लें अपने नाभी पर गर्दन पर और दोनों कान पर तो काफी अच्छा आपके लिए रहेगा तुर्गा जी के अपास ना अगर कर लें तो फिर सारे जो दुख हैं वो आपके खतब हो जाएंगे विस्तित रूप से जो हो आने वाला साल आपके जिन्दगी में बहुत अच्छे कुछ नए आयाम लेकर आएंगे और आप अपने जिन्दगी में बहुत कुछ रहे हैं देखने के लिए बहुत बहुत अनवाद